तो भाइयों, कल उमड़ेगा हिमाचल में क्षत्रियों का महाजन सैलाब। तो भाइयों 400 साल बाद होगा Kangra महल में Raja Porus के वंशजों का Rajtilak। तो भाइयों, पूरा हिमाचल देखेगा कि क्षत्रियों की पुरानी परंपरा। आज से 400 साल पहले जहां पर Rajtilak हुआ था, उसके बाद जब अकबर ने जहां पर हमला किया था, उसके बाद Rajtilak नहीं हुआ, लेकिन अब फिर से Rajtilak होगा। क्योंकि Kangra में जब अकबर ने हमला किया तो लंबड़ गांव वो अपनी राजधानी ले गए थे, जो एक तहसील है Kangra की ही, वहाँ पर महल में ही रहते थे आगे तक। लेकिन अब वहाँ पर 400 साल बाद Rajtilak होने जा रहा है। तो भाइयों, पिछले कुछ समय पहले Kangra महल के पास ही, Kangra महल में ही राजा संसार चंद का म्यूजियम भी Kangra की रॉयल फैमिली ने बनवाया है। इसके अलावा कल जो महान समारोह होगा, जहां पर सिर्फ हिमाचल की 27 राजपूत रियासतें और जागीरदारी ही नहीं, इसके अलावा जोधपुर के महाराजा जो कि राजा Aishwarya Chand Katoch, जो Kangra के महाराजा बनने वाले हैं, उनके मामा जी भी हैं। उनकी जो माता जी हैं वो जोधपुर की एमपी भी रह चुकी हैं। इसके अलावा हिमाचल से भी एमपी रह चुकी हैं और वो जोधपुर के महाराजा गज सिंह की बहन है। तो बताया जा रहा है कि इस समारोह में जोधपुर के महाराजा भी विशेष अतिथि होंगे। इसके अलावा भारत की राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश, गुजरात तक जितनी भी राजपूत रियासतें हैं वो बड़ी ही शान शौकत के साथ आएंगी। इसके अलावा हिमाचल में ही बहुत सारी राजपूत रियासतें बसती हैं, वो सभी उनके जितने भी राजकुमार और जितने भी राजवंशी हैं वो सभी पधारेंगे। तो आप सभी भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आएँ और जितने भी कटोच राजपूत हैं स्पेशली वो ऐसे ही पगड़ी डालकर आएँ जो कि हिमाचली कांगड़ी है। तो सभी भाई ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में Kangra महल पहुँचे कल, और बहुत भीड़ होने वाली है क्योंकि हिमाचल में 400 साल बाद Kangra में जो सबसे पुराना क्षत्रियों में राजवंश है उसका Rajtilak होगा। Raja Porus भी इसी वंश से रहे हैं जिनकी तीन राजधानी थी, मुल्तान, जलंधर और Kangra. और Kangra महल मुल्तान की तरह सबसे पुराना महल है। मुल्तान में भी कटोचगढ़ फोर्ट उसका नाम पाकिस्तान ने रखा है। इसके अलावा इस Kangra महल में Rajtilak होगा।